करोड़ों रुपए के कोविड सेंटर घोटाले में Sanjay Raut और उनके करीबी सुजीत पाटकर की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। दरअसल अब इस घोटाले की जांच mumbai पुलिस की इकोनॉमिक ऑफेंस विंग से करवाई जाएगी, यानी कि mumbai पुलिस के उन ऑफिसर्स को अपॉइंट किया जाएगा जो कि वित्तीय घोटालों को इन्वेस्टिगेट करने में एक्सपर्ट हैं। किरीट सोमैया ने दोस्तों उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis से मुलाकात करके ये कार्रवाई की मांग की है। सोमैया ने बताया कि devendra fadnavis ने उनकी इस मांग को स्वीकार कर लिया है और बहुत ही जल्द इस केस को इकोनॉमिक ऑफेंस विंग को ट्रांसफर कर दिया जाएगा। इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी दावा किया है कि इस केस में आईपीसी की जो धाराएं इंपोज की गई हैं, जो धाराएं लगाई गई हैं, वो नॉन बेलेबल हैं और बहुत ही जल्द सुजीत पाटकर की गिरफ्तारी हो जाएगी। बहुत ही जल्द सुजीत पाटकर भी Sanjay Raut के दरअसल जेल में पड़ोसी बनने वाले हैं। सोमैया के इस कदम से जेल में बंद Sanjay Raut की भी लंका लगने वाली है, क्योंकि जो मुकदमा आजाद पुलिस स्टेशन में दर्ज करवाया गया है उसमें सुजीत पाटकर के अलावा Sanjay Raut का नाम भी शामिल बताया जा रहा है। तो ऐसे में bjp ने कहीं ना कहीं Sanjay Raut के लिए लंबे वक्त तक के लिए जेल में रहने की सटीक व्यवस्था कर दी है और जैसे ही यह मामला ट्रांसफर होगा उसके बाद में जो ये 100 करोड़ रुपए से भी ज्यादा का जो कोविड सेंटर घोटाला है, इसमें भी अब Sanjay Raut की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। बहरहाल इस पूरे के पूरे प्रकरण पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरी बड़ी खबर के साथ में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में बने बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई बड़ी खबर लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।